संस्कृती परेटन तथा नागरिकुद्यन मंत्री प्रेमभादुर आलेले इस्ताने तह नेर्बाचन मां 60% जेत हांसिल करने घमंडा नगर्न इमाले अदग से केपिसर मां उलिलाईच सेताओनी दिये काशन। ओलिकई घमंड का कारण बामपंति हरुको दुईति हाई नजिक को संगिय सरकार ढहलेको रा प्रदेश सरकार पनी गुमावनु परेकुल लेकर देई मंत्री आलेले इस्ताने तह नेर्बाचन मां पनी 60% जेत हांसिल गर्ने ओलिको घमंडा लाई नेपाली जन्ताले जवाफ गौरी संकर मीडिया प्राली ले सनिबार काटफर्णों मा आईजना गरेको एक कारिक्र मा बोल देई उले उली नेतरितो कई सरकार दे नाराइन हिटी संग्राहलाई र पशुपत्ति मा रहेको धर्मशाला कौडी को मुल्ले मा बिचवली आलाई बुझाय को दावी कर कपा एकिकरित समाजबादी का नेता समेत रहेका मंत्री आले ले उली मा महा भारत को दुर्योधन भंदा पनी बड़ी घमंड चड़ेको तर जनताले त्यसको जवाफ आगामी निर्वाचन मा दिने बताए मान अगर पालिका जिच्चु बन्ये जुन गमंड गड़ेको छो यो गमंड मलाई कस्तो लागचा बन्दा महा भारत को दुर्योधन रा हम्रो नेपाल को राग नेता बनावदो खेपी वली दुईतेला दाजो बने अंकार मा कुने कमी छाईदा महा भारत को दुर्योधन एमालेको नेता खेपी वली यहीं फरक यहीं जाईदा दालेको बन्ये जंतेली तीस घतेश को जवाब दिन वला छल तपालने जानकारी करावन चाहांचु बीगत्य वहा परदान मंत्री हुदा थी बतास लाए को भाव महा चाहिदे नारिनिकी राज़बार बुजभुली मंत्री आलेले आगामी तिन बर्च वित्र संपन्न हुने करी चलचित्र नगरी दोलखा का लागी आवसेक बजेट को ब्यवस्तापन गरन आफुले सक्तो पहल गरने बताए। दार्विक द्रिष्टिखोनले परेटक द्रिष्टिखोनले एक्दमाई संपन्मावना भय गठाउतियों। जा हामी आज़ फिलिम सिटी बनाऊ दाईछों। शंचान मंत्रागले तेसको लागी लगानी गरी राखीको छों। आबा हामी करी सत्तरी दिन मात्र हामी शिदा भ भायरा यो फिलिम सिटी दस बर्षा लगाऊने वहीना तिन बर्षा मा कंप्रेट होने गरी बजेट का व्यवस्तापन गरना भुलागी मेरो तर्पवाटा मा पहल गरने चुँ एसको लागी बजेट भंदा अगाडी हामने येदी राख्चे लाए घजगज़ा होना सकीनो बने आमें पसारी पर्द सक्सक्तु उक्त अवस्तरमा मंत्री आलेले मर्यादेत पत्रकारिता गरनापनी संचार मातिम हरलाई आगरह गरे